Hello guys, welcome to my channel. आपने आम की लस्सी, आम की स्मूदी ज़रूर पी होंगी, लेकिन आज हम बनाएंगे mango flavour कर्ड यानी आम की दही। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए इसे बनाने के लिए यहाँ एक पैन में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी, क्योंकि स्टील का बर्तन है, स्टील के बर्तन में दूध नीचे जल्दी लग जाता है, इसलिए डालेंगे थोड़ा सा पानी। और यहाँ लिया है एक लीटर दूध। यहाँ मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। दूध को डाल देंगे और अब इसमें एक उबाल आने देते हैं। ये देखिए दूध में उबाल आ चुका है। अब फ्लेम को लो कर देंगे और अब यहाँ डालेंगे शुगर। यहाँ मैंने तीन चम्मच चीनी डाली है, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो जितना मीठा खाना पसंद करें। और डालेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल लें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। मिल्क पाउडर डालने से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आ जाता है। और अब इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए हमने इसे लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लिया है। ये पहले से हल्का सा गाढ़ा हो गया है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। ये देखिए दूध यहाँ पर ठंडा हो चुका है। इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना, जिस तरह की हम दही जमाते हैं उस तरह का हल्का गर्म ही रखना है, बिल्कुल ठंडा नहीं करना। और यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ के आम को मिक्सी के जार में डालकर बिल्कुल बारीकी से पीस लिया है। देखिए इसका बिल्कुल एक पेस्ट बना लिया। इसमें बिल्कुल भी मोटे-मोटे चंक्स नहीं होने चाहिए और बिल्कुल मीठा जो आम होता है आप उसी का यहाँ पर यूज़ करें। अब दही वाले दूध में इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये दूध में बिल्कुल इक्वली अच्छे से मिक्स हो जाए। आप इसे चम्मच से भी कर सकते हो, चम्मच से भी बड़ी आसानी से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया है। दही को जमाने के लिए यहाँ लिए है मैंने मिट्टी के बर्तन। ये एक बड़े साइज का बाउल है और दो ये कुल्हड़ लिए हैं। आप जिस बर्तन में इसे सेट करना चाहें, जिस बर्तन में आप दही जमाते हो उस बर्तन में इसे डालकर जमा सकते हो। अब दही के मिक्सचर को इसमें भर देंगे। ये देखिए हमने इसे भर दिया है। अब यहाँ पे लगाएंगे जामुन। थोड़ी-थोड़ी दही इन तीनों में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऊपर से डालेंगे बारीक कटा हुआ पिस्ता। पिस्ता नहीं, आप बादाम भी बारीक बारीक चॉप करके डाल सकते हो, जो आपके पास ड्राई फ्रूट हो वो डाल सकते हैं। और अब यह डालेंगे कुछ केसर के धागे। ये देखिए ड्राई फ्रूट और केसर के धागे हमने डाल दिए हैं। और अब इसे फॉइल पेपर से अच्छे से कवर कर देंगे।
और अब दोनों कुल्हड़ पर भी फॉइल पेपर लगा देंगे और इसे रात भर सेट होने के लिए छोड़ देंगे कि दही हमारी अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए, हमने इसे रात भर सेट होने के लिए छोड़ दिया था। अब इसे खोल कर देखते हैं ये कितने अच्छे से सेट हुई है। Mango flavour dahi हमारी बिल्कुल अच्छे से सेट हुई है और ऊपर से पिस्ता बादाम डालने से तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। mango smoothie और mango lassi की जगह आप एक बार मैंगो वाली दही भी ट्राई करके देखें। जिस तरह स्मूदी और लस्सी, mango smoothie और लस्सी के
बच्चों की फेवरेट होती है।
उसी तरह बच्चे इस दही को भी खाना बहुत ही पसंद करेंगे। आप इसे बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।